आज है तपती दोपहरी, कल शीतल सी बौछार बनेंगे। इन पौधों को वृक्ष बना दो वरना खरपतवार बनेंगे। मैंने तो एक चीते से पूछ लिया, मैंने कहा तेरे को डर नहीं लगा यहाँ सीबीआई और ईडी चल रही है? चीता बोला हम वहीं से भाजपा ज्वाइन करके आए हैं। बहुत आभार सुनील भाई का, बहुत तारीफ कर दी मेरी, इंटरनेशनल कवि हूँ, देश के कोने कोने में गया हूँ। मैं सच बता रहा हूँ भाई साहब, मैं आज तक कोने में नहीं गया। मैं किस लिए कोने में जाऊं जब यहां पर जहां पर Kavi Sammelan हो रहा राजौरी गार्डन में। हम कभी एक दूसरे की, सर मेहंदी रत्ता जी, हम इतनी तारीफ करते हैं एक दूसरे की जिसका कोई हिसाब नहीं है, और झूठ भी बहुत बोलते हैं। आज झूठ मैंने कम बोली क्योंकि मैं संचालन में था तो मैंने किसी के कवि के बारे में नहीं बताई इसने इतनी पुस्तकें लिख रखी है, वरना ये ये राम भदावर एक नंबर का झूठा, ये बैठा पंद्रह साल पहले फोन करा, मैं राम भदावर कहां? बोले अमेरिका। मैं किस लिए? बोला Kavi Sammelan में। मैं मैं आज तक साला जहांगीरपुरी तक आगे नहीं गई, वो अमेरिका पहुंच गया। मैंने एक महीने बाद फिर बहन जी फोन करा, मैं कहां? बोला स्विट्जरलैंड। भाई यार कभी अमेरिका कभी स्विट्जरलैंड, मेरे को शक हो गया भाई। घंटी बजाई, मैं घर गया, घंटी बजाई, इनका बेटा आया। मैं बोला पापा कहाँ है? बोला भीतर मम्मी का साथ बर्तन मांजे है। मैंने वहीं से टेलीफोन करा, भदावर कहां? बोले कनाडा। तू कहां? मैंने कहा दरवाजा खोल, कनाडा के बाहर खड़ा हूं। बजाओ ताली एक बार साहब। क्या दिन नहीं देखे हमने कोरोना में सर, है भाई प्रदीप भैया, क्या दिन नहीं देखे हमने। मैं आपकी पीड़ा समझ सकता हूं, बैठ जाओ। हाँ, कोरोना का दिन गया। ये तो भाई साहब आज सुभाष अग्रवाल जी हैं सर, आपकी मेहनत है जो आप ये गुल खिलाए हुए हो, वरना कोरोना में क्या दिन नहीं देखे हैं भाई। वही लुगाई देखी दो साल तक, सवेरे से शाम तक भाई साहब। काम वाली आती नहीं थी, लुगाई नहाती नहीं थी, मेकअप का सामान खत्म था। इतने लोग कोरोना से नहीं मरे जितने लुगाई की शकल देख के मर गए। मेरे पास यही ज्ञान धान है, मैं ज्यादा परेशान करने वाली बात करता ही नहीं हूं। किस लिए लोगों को दुखी करो, सबको सब कुछ पता है, क्या बताना लग रहा भाई साहब। दुनिया टेंशन में बैठी है, हार्ट की बीमारियां होने लगी हैं। एक हॉस्पिटल के बाहर दो पंक्तियां लिखी थी, हंस बोल लेते दिल खोल कर यदि यारों के साथ, तो हमें ना खोलना पड़ता यूं औजारों के साथ। हमारे समाज में इतना पैसा भगवान ने दे दिया, लेकिन टेंशन बढ़ गई है। पहले गांव के लोग होते थे, बैठते थे, चौपाले लगती थी, हंसी मजाक करते थे, कोई किसी की बात का बुरा ही नहीं मानता था। आज टेंशन इतनी हो गई है। कहां जा रहे हो भाई साहब, कहां जा रहे हो सर, कहां चले बाबूजी? बस खत्म, छुट्टी, बैठो बैठो। हाँ, ये सुभाष जी के बराबर में बैठे हैं, ये बातें करने आए हैं, विशेष रूप से बता रहे हैं, Pakistan के मुद्दे पे बात कर रहे हो। कभी इन्होंने बुला रखा China का, Pakistan क्या बिगाड़ लेगा हमारा सर, आप Pakistan की क्या बात कर रहे हो। दो पंक्तियां सुनाता हूं, Pakistan को निपटाता हूं, मैं ज्यादा लंबी बात नहीं करता, मैं बहुत शॉर्टकट कवि हूं। फैसला कर देंगे इस बार आर पार में, लाहौर कराची को मिला देंगे दिल्ली एनसीआर में। यह बात हमारे वेद प्रकाश वेद जी ने कही थी, जो कवि हैं। इतनी लंबी बात करने की फायदा ही नहीं है। China China करे जा रहे हैं, China क्या कर लेगा हमारा China. इतने इतने से लोग होते हैं, जितना China के लोग टोटल होते हैं ना, उतना तो सुदीप हमारा कुआ पूजन पे था।
इतनी मतलब हास्य में बात कर लो ना, कहीं जरूरी थोड़ी ना इतनी लंबी बात करनी, तो इसलिए कोई टेंशन की बात नहीं है। कोरोना का समय गया भाई साहब, ऐसे ऐसे लोग हमने परेशान हुए लोग, क्या दिन थे। ये सुदीप आया मेरे पास, नहीं ये राम बदावर कह रहा अनिल भाई काम नहीं है। मैंने कहा मैं काम नहीं है मैं क्या करूं? बोले यार कोई काम दिलवा दे। मैंने कहा यार दिल्ली में मेरा दालों का काम ही नहीं चल रहा नए बाजार के अंदर, तेरे को कहां से दिलवा दूं? बोले यार तू तो व्यापारी आदमी है कुछ कर देगा। मैंने कहा देख काम दिलवा दूंगा, बुरा मत मानियो। बोला बता। मैं बोला हमारे पीतमपुरा में सर्कस लाग गए हैं, उनका भालू मर गया। बोला मन ना क्या करना है? अरे मैं कुछ नहीं करना, भालू के कपड़े पहन के कूदने हैं। अरे बोला यार ये बेइज्जती हो जाएगी। मैं कुछ बेइज्जती नहीं होगी, तेरे को कौन पहचानेगा भालू है? बोला ठीक है। मैंने पीतमपुरा में बुला लिया, टीवी टावर के पास, वहां सर्कस हो रही थी, वहां इसको भालू के कपड़े पहना दिया, कूदने लगा। बाई चांस इसकी लुगाई आई हुई थी सर्कस देखने। अब उसने देखा यार ये भालू तो मेरे पति की तरह नाच रहा है, उसे क्या पता अंदर वही है। अब इसने देखा लुगाई बैठी है भाई साहब, ये एकदम चाव के अंदर आ गया, जोरदार नाचा, रे मैं ओ, मैं भालू मैं भालू, वो थोड़ा कूद के बराबर में शेर के बाड़ा में पड़ गया जाके भाई साहब। अब शेर को देखते ही अशोक जी घिग्गी बंद गई, रे जंगल के राजा माफ कर दो, मैं कोई भालू वालू नहीं हूं, नकाब उतार के फेंक दिया, मैं राम भदावर हूं। शेर ने भी नकाब उतार के फेंक दिया, बोला मैं अभी कोई शेर वेर नहीं हूं, anil agravanshi हूं। बजाओ हाथ खड़े करके ताली, क्योंकि चेहरे पर हंसी और दिल में खुशी होती है, सही मायनों में यही जिंदगी होती है। और हंसना किसी इबादत से कम नहीं, किसी और को हंसा दो तो बंदगी होती है, किसी और को हंसा दो। दुनिया टेंशन में बैठी है खाम खा, एक बैठा टेंशन में, अरे मैं कहा तू टेंशन में क्यों बैठा है? बोला अनिल एक दिन यह सारी दुनिया मर जाएगी। अरे मैंने कहा मर जाएगी भाई, पर तो तू टेंशन में क्यों बैठा है? बोला अनिल एक दिन यह सारी दुनिया मर जाएगी। तो मैंने कहा तू टेंशन में क्यों बैठा है? बोला जो सबसे आखिरी में मरेगा उसको शमशान घाट कौन लेके जाएगा? कर लो, किस किस की टेंशन दूर करोगे? टेंशन दूर हो ही नहीं सकती। टेंशन कहां से दूर करेंगे? अभी चीते लाए मोदी जी बाहर से, क्या लाए? चीते लाए। मैंने तो एक चीते से पूछ लिया, मैंने कहा तेरे को डर नहीं लगा यहां सीबीआई और ईडी चल रही है? चीता बोला हम वहीं से भाजपा ज्वाइन करके आए हैं। अभी एक दोस्त गया मेरे पास रोते रोते, अरे इसको बंद कर दो, यहां से नहीं दिखा मेरे को, डायरेक्ट दिखाओ, इसको बंद कर दो। वो एक दोस्त मेरे पास रोते हुए आया, बोला यार दादाजी गुजर गए। मैंने कहा क्या हुआ? कह रहा रामदेव ने मरवा दिए। मैं तेरे दादाजी रामदेव जी ने कैसे मरवा दिए? बोला यार टीवी के सामने योग सीख रहे थे सुबह चार बजे, दादा मेरे भोले भाले, बाबा बोला सांस खींचो, दादाजी ने खींच ली। बाबा बोला और खींचो, दादाजी ने सुंडी तक खींच ली। इतनी देर में यार लाइट चली गई। थोड़ी देर में भगवान ने मेरा दादाजी खींच लिया, इतनी देर में लाइट आ गई। बाबा रामदेव टीवी में से बोल रहे थे कि इस प्रकार से तमाम रोगों का निवारण किया जाता है।
कि सत्ता को संभालते ही मोदी ने ऐलान किया, खुद नहीं खाऊंगा और खाने नहीं दूंगा मैं। मोदी जी देश के बड़े नेता हैं। पचास लाख करोड़, अभी दो लाख करोड़ का लोन लेकर आए जापान से साहब। कितना सर? दो लाख करोड़ का लोन लेकर आए जापान से, बदले में देके आए गीता माता। होशियार प्रधानमंत्री हैं सर, आज उनका जन्मदिन है। दो लाख करोड़ का लोन लेकर आए, बदले में देके आए गीता माता। पचास साल का लोन है, पचास साल बाद बाई चांस वो लोन वापस नहीं पहुंचेगा तो जुगाड़ करके आए हैं। वो गीता माता को खोल के देखेंगे, उसमें लिखा होगा, क्यों व्यर्थ चिंता करते हो, तुम्हारा क्या गया जो तुम रोते हो, जो आज तुम्हारा है कल किसी और का हो जाएगा। मोदी जी का जलवा अलग है साहब देश के अंदर। आज उनका जन्मदिन है, एक बार तालियां बजाएं। आज एशिया कप जीता है, तालियां बजाएं। आज हिंदी दिवस के लिए उनका आज हमने सम्मान शिक्षक दिवस मनाया, तालियां बजाएं। अटल बिहारी जी भी ऐसे ही थे, मस्त विनोद वाले आदमी थे, कोई उनका सानी नहीं है। विपक्ष भी प्यार करता था और उनका हास्य विनोद इतना जबरदस्त था साहब। पोखरण विस्फोट करा, आप चंदा पर हमारा यान पहुंच गया है। आपने देखा होगा रोवर वहां घूम रहा है। परसों रोवर का टेलीफोन आया मेरे पास, पहले मोदी जी का आता था, रोवर का सीधा फोन मेरे पास आया, अनिल भाई। मैंने कहा हाँ। बोला यार यार कहाँ भेज दिया? मैंने कहा चांद पे। बोला इससे अच्छी सड़कें तो हमारी यहाँ राजौरी गार्डन की है। मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, चंदा मामा चंदा मामा ही है, चंदा मामा का कोई मुकाबला नहीं है। उसके बाद भाई साहब बुरा हाल मच गया हमारे देश के अंदर इस बात को लेकर कि आज मोदी जी ने कैसे जलवा दिखाया, भ्रष्टाचार को दूर कर दिया। भ्रष्टाचार का जलवा ही अलग हो रहा है देश के अंदर, मिटता जा रहा है भ्रष्टाचार, झूठ मिटता जा रहा है। वो एक स्कूल के अंदर एक इंस्पेक्टर आ गया, उसने सवाल कर दिया बच्चे से, बोला आपका नाम क्या है? बोला जी मेरा नाम प्रदीप कुमार। बोला यहां देश के प्रधानमंत्री का नाम? बोला जी रामलाल। अरे बोला प्रधानमंत्री का नाम रामलाल, रामलाल ये कौन है? बोला मेरे पिताजी का नाम था, पंद्रह पांच साल पहले घर से चले गए थे, मां बोली हो सकता प्रधानमंत्री बन गया हो। बोला यार कैसा बच्चा स्कूल से बाहर निकाल दूंगा? बोला निकाल ही नहीं सकते, मैं स्कूल में पढ़ता ही नहीं हूं, पढ़ता तो मेरा भाई है बाहर, आज क्रिकेट का मैच था, उसने कहा दस रुपए दूंगा, इंस्पेक्टर साहब आएंगे तो जवाब दे दियो, आप दोगे भाई देगा। बोला यार कैसा बदतमीज बच्चा, तेरी शिकायत करूंगा। सीधा टीचर के पास चला गया, टीचर महोदय आपको बाहर निकाल दूंगा, आपके बच्चे नकली हैं। बोला बाहर आप निकाल ही नहीं सकते क्योंकि असली टीचर तो मैं भी नहीं हूं। बोले कैसे? बोला टीचर है मेरा भाई, आज खेत के अंदर काम था, फसल काटनी थी, वहां चला गया। बोला इंस्पेक्टर साहब आएंगे। बोला यार क्या बुरा हाल मचा रखा। प्रिंसिपल के पास गया, प्रिंसिपल साहब ये क्या हाल मचा रखा है? प्रिंसिपल साहब बोले देखो भाई इंस्पेक्टर साहब बुरा मत मानना, असली तो मैं भी नहीं हूं, असली है मेरा भाई, आज दिल्ली में मुकदमा था, वहां चला गया। बोला इंस्पेक्टर साहब आएंगे, दस हजार की गड्डी उनको दे देना, वो खुश हो जाएंगे, सारी फाइलों पर साइन कर देंगे। इंस्पेक्टर बोला ठीक है लाओ, दस हजार की गड्डी ले ली। बोला शुक्र मनाओ, ये तो मैं था जो दस हजार में मान गया, अगर असली इंस्पेक्टर आ जाता अभी ताली नहीं बजाई, पीछे वालों ने बजवा के छोड़ दूंगा, हरियाणा का आदमी करके छोड़ जो छोड़ता है। बोला ये तो मैं था, अगर असली इंस्पेक्टर आ जाता तो क्या होता। अब प्रिंसिपल का जवाब सुनना। बोला इंस्पेक्टर साहब क्या आपकी मती मारी गई है, जहां बच्चे नकली, टीचर नकली, जहां पर प्रिंसिपल नकली, जहां इंस्पेक्टर नकली, आपने क्या सोच लिया दस हजार की गड्डी। हाथ खड़े करके पीछे तक के ये कि सत्ता को संभालते ही मोदी ने ऐलान किया, खुद नहीं खाऊंगा और खाने नहीं दूंगा मैं। और अखिलेश बोले अब जिंदगी में राहुल को अपनी साइकिल चलाने नहीं दूंगा मैं। अमित शाह बोले चाहे कोई भी जुगाड़ करूं, अमित शाह बोले चाहे कोई भी जुगाड़ करूं, गवर्नमेंट किसी को बनाने नहीं दूंगा मैं। और अभी योगी जी की बात करी, उत्तर प्रदेश की, यूपी में बाबा है, उनका बुलडोजर चला। और स्कोड रोमियो याद करना, स्कोड रोमियो। और एक एक श्रोता की ताली चाहता हूं कि अमित शाह बोले चाहे कोई भी जुगाड़ करूं, गवर्नमेंट किसी को बनाने नहीं दूंगा मैं। और योगी जी ये बोले मेरा नारी से क्या लेना देना, खुद ना पटाई और पटाने नहीं दूंगा मैं, खुद ना पटाई और पटाने नहीं दूंगा मैं। सर्जिकल स्ट्राइक हुई मेरी वजह से, मैंने मोदी जी को फोन करा, मोदी जी ऐसे ऐसे काम है, मोदी जी ने एक मिनट में कर दी, सारे Pakistan के बुरा हाल मच गया। बोले सर्जिकल स्ट्राइक हो गई, पता करो कौन से वाले प्रांत वालों ने करी है। बोला जी हरियाणा के लोग थे जिन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक करी है। बोला हरियाणा के थे? बोले हाँ। बोला तेरे को कैसे पता चला कि हरियाणा के थे? बोला उनका एक सैनिक दूसरे से कह रहा था मार साले का रैपटा। अब तो हमारी तसल्ली हो गई, मोदी जी से प्यार जोड़ लो। मोदी जी बोले कोई प्यार व्यार नहीं जोड़ूंगा। बोले क्यों? बोले अनिल से पूछ के बताऊंगा। मोदी जी का मेरे पास टेलीफोन आया, अनिल प्यार जोड़ना चाहता हूं, Pakistan से जोड़ लूं? मैंने कहा जोड़ लो। चार पंक्ति बताई। बोले इसमें क्या फायदा होगा? मैंने कहा देश को भी फायदा होगा, आपको भी फायदा होगा, और Pakistan सारी उम्र हमारे सामने झुकेगा। बोले क्या तेरे पर इलाज है? मैं अग्रवाल समाज का आदमी हूं और वैसे भी हरियाणा का हूं, चार पंक्ति सुना देना। हास्य और ठाका कहां से लगाया? पीछे तक की तालियां चाहता हूं साहब कि जो भी है तकरार की बातें दिल से सभी भुला देंगे। कह देना Pakistan के राष्ट्रपति को मोदी जी जाकर आप कि जो भी हैं तकरार की बातें दिल से सभी भुला देंगे, और पाक से दुल्हन आते ही सारा कश्मीर सजा देंगे। और सुन ले Pakistan, प्यार का यही रास्ता बाकी है, तुम अच्छी सी लड़की देखो हम राहुल गांधी ब्याह देंगे, तुम अच्छी सी लड़की देखो हम राहुल गांधी ब्याह देंगे। अंतिम पांच मिनट लेना चाहता हूं, सुनाने को बहुत है लेकिन हमें अरुण भाई को सुनना है साहब। एक पैरोडी की फरमाइश मुझसे की थी आज आदरणीय टेकरीवाल जी ने, दो पंक्तियां सुनाता हूं, समझ ठीक लगी ठीक है, नहीं तो और कुछ सुनाऊंगा। अभी गठबंधन बना कांग्रेस का, के ओहरे आप मिले सपा के दल में, सपा मिले पंजे में, पंजा मिला कौन से दल में कोई जाने ना। ओहरे पूरी सुनाऊंगा अगर आपकी तालियां मिली तो। कि ओहरे आप मिले सपा के दल में, सपा मिला जल। ओहरे आप मिले सपा के दल में, सपा मिला पंजे में, पंजा मिला कौन से दल में कोई जाने ना। कैसे कि सबकी दुश्मन बन बैठी इकलौती भाजपा, इकलौती भाजपा, सबकी दुश्मन बन बैठी इकलौती भाजपा, इकलौती भाजपा। गठबंधन सोच रहा है कर देंगे खात्मा, कर देंगे खात्मा। वो ठगवारे गठबंधन सोच रहा है कर देंगे खात्मा। अरे बहकाया किस पागल ने कोई जाने ना। ओहरे आप मिले सपा के। पीछे के लोगों की तालियां आ रही है, पैरोडी खत्म कर दूंगा वरना। तालियां बजाओ साहब। कि 24 में पक्की होगी मोदी की जीत है, मोदी की जीत है। ना उनमें कोई तालमेल है, ना उनमें प्रीत है, ना उनमें प्रीत है। वो भगवारे ना तो कोई तालमेल है, ना उनमें प्रीत है। झगड़ा हो कौन से पल में कोई जा। बजाओ तालियां साहब एक बार मिलकर। और अंतिम पंक्तियां पढ़कर अपना स्थान लेता हूं। ये बहन बेटियां बैठी हैं, हमारी माताएं बैठी हैं, बेटियों को गर्भ में मार देते हैं। और वो चार पंक्तियां दोबारा दोहराना चाहता हूं जो हमारी बातों में खत्म हो गई हैं कि ये जो एकल का अभियान है, वो जो छोटे छोटे बच्चे जिनको हम शिक्षा देते हैं, वो बच्चे गरीब, अगर हम उनको शिक्षा नहीं देंगे तो आज आगा, आगे आने वाले टाइम में क्या बनेंगे, वो खूंखार हो जाएंगे। चार पंक्तियां पढ़ता हूं एकल के लिए, आदरणीय जगदीश जी बैठे, समर्पित करता हूं, सुनिएगा कि आज है तपती दोपहरी, ये बच्चे क्या है कि आज है तपती दोपहरी, कल शीतल सी बौछार बनेंगे। आपको समर्पित करता हूं सुभाष जी, आपने तमाम काम करा देश के लिए, आपको सल्यूट करता हूं कि आज है तपती दोपहरी, कल शीतल सी बौछार बनेंगे। कौन वो बच्चे? आज है तपती दोपहरी, कल शीतल सी बौछार बनेंगे। इन पौधों को वृक्ष बना दो वरना खरपतवार बनेंगे। इन पौधों को वृक्ष बना दो वरना खरपतवार बनेंगे। और अंतिम चार पंक्तियां पढ़कर स्थान लेता हूं। सुनाने को बहुत मन था, लेकिन अरुण भाई को सुनने का मैं खुद आशिक रहता हूं, मेरे बड़े भाई हैं।
अंतिम चार पंक्तियां इन बहनों के लिए, बेटियों के लिए, माओ को लिए, क्योंकि ये अग्रवाल समाज के साथ साथ तमाम उन लोगों का मंच है जो पुण्य कार्यों में जुड़े हुए हैं। आदरणीय सरदार जी खड़े हैं, उनको भी नमन करता हूं। और दोस्तों, ये उनके लिए है कि जब बेटियों को हम गर्भ में मार देते हैं, राजस्थान हो या हरियाणा, हमने ये परंपरा, ये गलत नीति अपना ली है। तब चार पंक्तियां कहना चाहूंगा और सबसे ज्यादा तालियां इस बात पर चाहूंगा कि आप हास्य के अलावा संस्कारों पर भी उतनी तालियां बजाते हो कि इसे बेटा बना पालो तो ये इतिहास छू लेगी। इसे टेकरीवाल जी सुनना, इसे बेटा बना पालो तो ये इतिहास छू लेगी। करो विश्वास बेटी पर तो ये विश्वास छू लेगी। कभी जीवन में बेटी को नजरअंदाज मत करना, जरा से पंख खोलोगे तो ये आकाश छू लेगी, जरा से पंख खोलोगे तो ये आकाश छू लेगी। बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। अच्छा लगा हो तो एक बार मेरे लिए भी तालियां बजाइए साहब। आभार व्यक्त करता हूं। और आइए, इस कार्यक्रम के समापन कभी नहीं होते, इन कार्यक्रमों के विराम होते हैं। विराम इसलिए होते हैं, इस प्रकार ये एकल का अभियान जिंदा रहेगा, जिंदा ही रहेगा हमेशा। और ऐसे कवि को बुलाना चाहता हूं भाई साहब, जो हरियाणा की मस्ती का अद्भुत कवि है। ना केवल हरियाणवी भाषा को हिंदुस्तान बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जिन्होंने पहचान दिलाई, मेरे बड़े भाई, हम सब कवियों के श्रेष्ठ और आज के अध्यक्ष अरुण जी। बहन जी, मैं दो मिनट अनुरोध करता हूं कि एक बार आपने इतना समय दिया है, हमारे अरुण भाई आखिरी के पंद्रह बीस मिनट आप सब मिलकर आपने इतना प्यार दिया, सम्मान दिया, इतना लोगों के लिए, बच्चों के लिए इकट्ठा किया। आप वो लोग हैं जो जेब से पैसा लगाकर भला करने वाले लोग हैं।